rom के बारे में हमें बचपन से यही बताया गया है कि rom के अंदर पड़े हुए डेटा को चेंज करना नियरली इम्पॉसिबल है, लेकिन हमारे सारे मीडिया फाइल्स, डॉक्यूमेंट्स और डेटा हार्ड डिस्क में स्टोर होते हैं, तो फिर ये rom किसे स्टोर करता है? अब computer टर्न ऑन होने पर सबसे पहला काम पोस्ट करता है, यानी कि पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, जिसमें ये चेक करता है कि सारे ड्राइवर सही से काम कर रहे हैं या नहीं। तो जब भी हम अपने computer में माउस या कीबोर्ड को कनेक्ट करते हैं तो हमें तो ये पता है कि ये माउस है या कीबोर्ड है, पर computer को ये पता नहीं रहता कि उसके यूएसबी पोर्ट में माउस का वायर है या कीबोर्ड का वायर। अब इन डिवाइसेस के साथ कैसे ऑपरेट करना है उसके लिए सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए होते हैं और इसी को ड्राइवर्स कहते हैं। और इन डिवाइसेस को computer में इनिशियलाइज करने के लिए बायोस से कनेक्ट होना पड़ता है, जो कि बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम है, और यही बायोस rom के अंदर स्टोर होता है।